कि फ्यूचर में सिर्फ लिंग्विस्टिक अबिलिटी और इंग्लिश के बारे में मैं आपको समझाऊंगा नहीं in between मैं आपको contemporary corporate communication norms का थोड़ा बहुत rules भी सिखाऊंगा इसका मतलब है आप officially professionally कैसे बात करें job worthy English कैसे आप इस्तमाल करें और most importantly आपको मैं professional behavior के बारे में भी थोड़ा बहुत बताऊंगा जैसे मैंने आपको अभी बोला short simple smart straightforward single sophisticated sentence structure जैसे मैं आपको पूछूंगा कि कल क्या हुआ तो आप बोलेंगे 80% done 20% by Wednesday मुझे यह नहीं पूछना है कि 20% कब होगा तो आपको anticipate करना है कि मैं क्या पूछूंगा यह communication का most important rule है कि आपको imagination use करना चाहिए communication में और मैं आपको बताता हूँ कि और क्या क्या सिखाने वाला हूँ देखें basic English तो grammatically हम शुरू करेंगे मगर usage के बारे में ज्यादा ध्यान देंगे आपने अपना mother tongue कैसे सीखा आप बोलेंगे कि मैं बोल बोल के सीखा 9. यही गलती सब लोग कलते हैं आपने बोल बोल कर कोई बाशा नहीं सीखा especially your mother tongue the first step of language is always listening आपने सुनकर mother tongue सीखा चार रूल है L.S.R.W. listening, speaking, reading, writing आपके घर में जो बच्चा है ना वो बच्चा कैसे सीखता है एक mother tongue वो एक साथ से वो सुनता है इसलिए कोई भी बच्चा मैं जाएंगे नहीं बोलेगा वो हमेशा बोलेगा मैं जाओंगा, मैं जाता रोंगा, मैं गया, मैं जा चुका हूँ ऐसा बोलेगा क्यूंकि वो जानता है कि मैं जाएंगे नहीं आएगा Immediately नहीं बोलेगा, थोड़ी जिजग तो होगी, मगर जब वो बात करेगा, वो सही तरह के से वो grammar का जो rule से उसे इस्तमाल करेगा और grammar के beyond बाशा का समझ के उपर उसको एक grip आ जाएगा Language में grammar के साथ साथ नहीं, मगर you become an expert beyond grammar, correct? In your mother tongue, जब आप बात करते हैं तो उसका जो जानकारी है, वो मैं आपको grammar से हरा नहीं सकूँगा मगर English में मैं आपको अराम से, आसाली से मैं आपको grammar से हरा सकता हूँ क्यूंकि आप English को grammar से आप सीखना चाहते हैं पहली बात तो यह है कि मैं आपको English grammar से नहीं, मगर usage से सिखाऊंगा और दूसरी बात यह है कि जब आप खाना बनाना सीखेंगे ना, तो आप क्या-क्या सीखेंगे, सब कुछ एक ही साथ सीखेंगे आप, नहीं पहली बात यह है कि अगर आपको खाना बनाना सीखना है तो मैं आपको first दाल, चाबल, रोटी और सब्जी बनाना सीखाऊंगा जब आप यह चार सीखेंगे, verbs, tenses, adjectives, articles, prepositions यह आप सीखेंगे ना, तो क्या हो रहा? तो आपको आसानी से चार लोगों के बीच में बात करने का अभ्यास आ जाएगा और पुला और डेजर्ट सब कुछ मैं बात में सिखाऊंगा नमस्कार आप यह वीडियोस देखिए और मुफ्ट में हिंदी से इगलिश आसानी से सीखिए प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए थांक यू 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 कर दो कर दो आइ